42 is here स्वागत और अभिनंदन आपका एक्जिमर के इस नए वीडियो में। 8 अप्रैल अठारह का दिन हमारे इतिहास में स्वर्णिम अक्षरों में दर्ज है, क्योंकि उस दिन देश के पहले स्वतंत्रता सेनानी मंगल पांडे को फांसी पर लटकाया गया था, क्योंकि उन्होंने गाय की चर्बी वाले कारतूसों को अपने दांतों से खोलने से इनकार कर दिया था। लेकिन आज उन्हीं की पीढ़ी अपने ही पैसों से गाय ही क्या, बकरी, भैंस, सुअर और भेड़ की चर्बी से बने साबुनों का इस्तेमाल अपने पैसे खर्च करके कर रही है। जो काम गोरे अंग्रेज़ न कर पाए, वो काम आज हमारे काले अंग्रेज़ कर रहे हैं। तो कैसे पहचाने कि आपके साबुन में है जानवरों की चर्बी? यही है इस वीडियो का विषय, जिसमें आप जानेंगे कि आपको साबुन कितना लगाना चाहिए, साबुन में जानवरों की चर्बी क्यों इस्तेमाल होती है और five best animal fat free soap brands कौन से हैं, ये और इसके अलावा और भी बहुत कुछ है इस वीडियो में आपकी जानकारी के लिए। और आइए अब बात शुरू करते हैं कि आखिर हमें साबुन कितना इस्तेमाल करना चाहिए। अगर आप दिहाड़ी मजदूर नहीं है जो दिन भर धूल और मिट्टी में रहता है, तो आपको सप्ताह में अधिकतम दो बार साबुन लगाना चाहिए। इसके पीछे दो प्रमुख कारण हैं। पहला कारण है कि जिस प्रकार पौधे फोटोसिंथेसिस करते हैं, उसी तरीके से इंसान डर्मल विटामिन डी सिंथेसिस करते हैं। इंसानी त्वचा की गहराइयों में सेवन डी हाइड्रोकोलेस्ट्रॉल नाम का स्टेरॉइड पाया जाता है। यह सूरज की यूवीबी किरणों के संपर्क में आने पर कोलीकैल्सिफेरॉल बनाता है। यही विटामिन डी थ्री का वैज्ञानिक नाम भी है। विटामिन डी थ्री हमारी त्वचा के रोम छिद्रों यानी पोर्स में लगभग 48 घंटे तक रहता है। उसके बाद लीवर और किडनी में जाकर कैल्सिट्रॉल के रूप में बदल जाता है। वहीं एक प्रोटीन डीबीपी, जिसे विटामिन डी बाइंडिंग प्रोटीन भी कहा जाता है, के साथ मिलकर विटामिन डी हमारे अंगों तक पहुंचकर अपना काम करता है। और जब हम साबुन से अपनी त्वचा की गहराई से सफ़ाई करते हैं तो हम अनजाने में अपने पोर्स में रहने वाले विटामिन डी को नाली में बहाकर अपना ही नुकसान करते हैं। इसके अलावा दूसरा कारण है कि हमारे शरीर में जितनी सेल्स होती हैं, उससे दस गुना ज़्यादा बैक्टीरियल सेल्स होती हैं और यह हमारी सेल्स के साथ सिम्बायोसिस करके नॉर्मल सेल्स की अनलिमिटेड ग्रोथ को कंट्रोल करने में मदद करती हैं और सेल्स की अनलिमिटेड ग्रोथ ही कैंसर का कारण होती है। तो अगर आप अपने बैक्टीरियल सेल्स को डीप क्लींजिंग के साथ पानी में बहा देंगे तो आपकी नॉर्मल सेल्स की ग्रोथ को कंट्रोल करने वाला मटेरियल आपके शरीर में रहेगा ही नहीं। तो विज्ञापनों को देखकर जर्म्स को अपना दुश्मन समझने की गलती करके रोज बॉडी वॉश और सोप का इस्तेमाल आपको नहीं करना चाहिए। और अगर आप सप्ताह में एक या दो दिन साबुन लगाते हैं तो आपके साबुन का जो खर्च बचता है तो आप उस पैसे का थोड़े महँगे और जानवरों की चर्बी से मुक्त साबुन खरीदने में इस्तेमाल कर सकते हैं। और आइए अब बात करते हैं कि साबुन में आखिर जानवरों की चर्बी इस्तेमाल क्यों होती है। कोई भी कंपनी साबुन में जानवरों की चर्बी क्यों मिलाती है, इसे जानने के लिए आपको साबुन निर्माण की प्रक्रिया को समझना पड़ेगा। क्लेंजिंग प्रोडक्ट्स जिनमें शामिल हैं face wash, body wash, shampoo और सोप, मुख्यतः तीन प्रकार से बनाए जाते हैं। पहला तरीका है केमिकल्स द्वारा, जिसमें S L S, S L E S, sodium lauryl succinate, disodium camphordiacetate, coca amyl propyl betaine जैसे सर्फेक्टेंट के उपयोग से क्लेंजिंग प्रोडक्ट बनाए जाते हैं। यह प्रक्रिया कम खर्चीली और कम समय में पूरी भी होती है। इससे बने प्रोडक्ट आपको 100 से 500 रुपए पर 200 ml की मात्रा में मिलते हैं। द मॉम्स को ममा अर्थ और वाव जैसी कंपनियाँ अपने प्रोडक्ट ऐसे ही केमिकल्स के उपयोग से बनाती हैं। यह प्रक्रिया क्लींजिंग प्रोडक्ट्स बनाने के लिए सबसे बेहतर तो नहीं है, लेकिन इसमें जानवरों की चर्बी का उपयोग नहीं होता। इसके बाद आता है दूसरी प्रक्रिया, जिसे सपोनिफिकेशन कहते हैं। यह साबुन बनाने का बहुत ही पुराना तरीका है। इसे कोल्ड प्रोसेस भी कहा जाता है। इसमें लाई यानी सोडियम हाइड्रोक्साइड और पानी के घोल को कैरियर ऑयल्स के साथ मिलाकर सोप बनाते हैं और लिक्विड क्लींजिंग प्रोडक्ट्स जैसे फेस वॉश, बॉडी वॉश और शैम्पू बनाने के लिए सोडियम की जगह पोटेशियम हाइड्रोक्साइड को ऑयल्स के साथ मिलाया जाता है। सपोनिफाई सोप में प्रिजर्वेटिव की जरूरत नहीं होती। यह प्रक्रिया धीमी होने के साथ खर्चीली भी होती है और बहुत बड़े पैमाने पर इस प्रक्रिया द्वारा सोप बनाने में खर्च ज्यादा आता है। सपोनिफिकेशन की प्रक्रिया पूरी होने में तीन से चार सप्ताह का समय लगता है, इसलिए जो कंपनियाँ सपोनिफिकेशन बेस्ड प्रोडक्ट बनाती हैं उनके प्रोडक्ट्स थोड़ा महँगे होते हैं। उदाहरण के लिए आप न्यू विद्यांजलि, जूसी केमिस्ट्री और ग्रीन वीव के प्रोडक्ट्स को देख सकते हैं। कोई कंपनी नारियल तेल को सपोनिफाई करेगी तो इससे बने सोप की कीमत कम से कम अस्सी रुपए प्रति सौ ग्राम पड़ेगी, क्योंकि एक लीटर नारियल के तेल का दाम पाँच सौ रुपए पड़ेगा। वहीं एनिमल फैट बीस से पच्चीस रुपए किलो में आसानी से मिल जाता है, इसलिए कंपनियाँ कीमत कम करने के लिए जानवरों की चर्बी का इस्तेमाल करती हैं। आजकल बाजार में जो ब्रांड बिक रहे हैं उनमें धड़ल्ले से जानवरों की चर्बी का इस्तेमाल किया जाता है और कंपनियाँ इसे इंग्रेडिएंट लिस्ट में भी नहीं दिखाती, क्योंकि भारत के ड्रग एंड कॉस्मेटिक एक्ट के अंतर्गत कोई भी कंपनी जानवरों की चर्बी का इस्तेमाल कर सकती है और साथ ही किसी भी प्रोडक्ट की पूरी इंग्रेडिएंट लिस्ट लिखना भारतीय कानूनों के हिसाब से जरूरी नहीं है, इसीलिए ये बात कभी भी बाहर नहीं आती और आमतौर पर जो जानने वाले होते हैं वे इस तरह की बातों को पब्लिक में करने से डरते हैं। और आइए अब जरा बात करते हैं एनिमल फैट्स के बारे में। ये मुख्यतः दो तरह के होते हैं। पहला होता है किलिंग फैट्स। इस तरह के फैट को गाय, बैल, भैंस, भेड़, सुअर और बकरियों के लीवर और किडनी जैसे अंगों को काटने के बाद गर्म करके निकाला जाता है। उसके बाद दूसरे तरीके का फैट है कटिंग फैट्स। इस तरह का एनिमल फैट जानवरों के काटे जाने के बाद उनके ऐसे अंग जो किसी काम में नहीं आते उनको गर्म करके निकाला जाता है।
दुर्गंध को दूर करने के लिए स्ट्रीमिंग द्वारा डिओडराइज किया जाता है। इसके अलावा इसमें तेज आर्टिफिशियल फ्रेग्रेंसेज और प्रिजर्वेटिव भी मिलाए जाते हैं। आमतौर पर एनिमल फैट को टालो कहा जाता है, लेकिन कोई भी कंपनी अपने इंग्रेडिएंट लिस्ट में इसे नहीं लिखती। यूनिलीवर, आईटीसी और प्रॉक्टर एंड गैम्बल जैसी कंपनियों के प्रोडक्ट में एनिमल फैट हो सकते हैं। इसके बाद आता है तीसरा तरीका, जिसमें शामिल है soap base, melt and pour या सोप नूडल्स। बेस को बनाने के लिए एनिमल फैट प्रमुखता से इस्तेमाल होता है, फिर भी कंपनियां अपने ब्रांड को शुद्ध कहने से पीछे नहीं हटती। कई सारे ब्रांड जैसे खादी नेचुरल, पतंजलि, उर्जीव सोप और मेडिमिक्स के प्रोडक्ट इसी तरह से बनाए जाते हैं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको उन सोप ब्रांड्स के नाम मिल जाएंगे जिनके निर्माण में एनिमल फैट का इस्तेमाल किया जाता है। क्योंकि वीडियो को छोटा रखने के लिए मैं सारे ब्रांड्स के नाम वीडियो में शामिल नहीं कर सकता। आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि हिटलर के जमाने में इंसानों को जो कंसंट्रेशन कैंप में रहते थे, उनको मारकर उनके अंगों को गर्म करके फैट निकालकर उसका सोप बनाया जाता था। इसके अलावा भी कंपनियां अपने प्रोडक्ट्स को जानवरों पर टेस्ट करती हैं। इसके लिए वे जानवरों के वोकल कार्ड को निकाल देती हैं, जिससे वे आवाज न कर पाएं और उनके आंखों में हानिकारक केमिकल्स डाले जाते हैं। और इस प्रक्रिया में कुत्ते और खरगोशों का उपयोग बहुतायत में किया जाता है। अकेले अमेरिका में प्रॉक्टर एंड गैम्बल प्रतिवर्ष पचास हजार जानवरों को प्रोडक्ट टेस्टिंग में मार डालती है। इतिहास साबुन से जुड़े बीभत्स कारनामों से भरा पड़ा है। इतने जानवरों की मौत के बाद जो साबुन आप इस्तेमाल कर रहे हैं, उससे आप अपने आप को स्वच्छ कैसे रख सकते हैं, जरा विचार कीजिएगा। इससे तो अच्छा है कि मांस का टुकड़ा अपने फ्रीजर में रखें और नहाते वक्त उसे शरीर पर रगड़ लीजिए। पर ध्यान रखिएगा कि जिस तरह हम इंसान ईश्वर की रचना है, ये जानवर भी उसी परमपिता अल्लाह और वाहेगुरु की रचना है। और आइए अब बात करते हैं फाइव बेस्ट हैंडमेड सोप और बॉडी वॉश ब्रांड के बारे में। सोलहवीं शताब्दी में गुरु नानक देव जी ने जो शैम्पू बनाया था उसे सर से लेकर पैर तक इस्तेमाल किया जाता था, लेकिन कंपनियों ने एडवर्टीजमेंट का ऐसा जाल हमें उल्लू बनाने के लिए फैला रखा है कि हम चेहरे के लिए फेस वॉश अलग, शरीर के लिए बॉडी वॉश या सोप अलग और बालों के लिए शैम्पू अलग खरीदते हैं। और इस वीडियो में मैं आपको दो अलग अलग कैटेगरी के five best saponification based soap brand के बारे में बताऊंगा। आप इन सभी ब्रांड्स को शैम्पू, फेस वॉश और बॉडी वॉश की तरह इस्तेमाल कर सकते हैं। सपोनिफिकेशन प्रोसेस में जितने प्रकार के तेलों का इस्तेमाल होता है, प्रोडक्ट का दाम भी उसी तरह से कम या ज्यादा होता है। तेल ज्यादा महंगे होंगे तो प्रोडक्ट महंगा होगा। और आइए अब बात करते हैं नंबर फाइव ब्रांड के बारे में, जो है वेडी पेपरमिंट लिक्विड सोप। चार सौ उनतालीस रुपए में दो सौ एम एल की मात्रा आपको मिल जाएगी। और इस सोप को बनाने के लिए coconut oil, olive oil, hemp seed oil, castor oil, peppermint essential oil, citric acid, vitamin E का इस्तेमाल किया गया है। इसके बाद नंबर फोर पर मैंने रखा है विद्यांजलि बॉडी वॉश को। इसको बनाने के लिए कोकोनट ऑयल, ग्रीन टी और लेमन एसेंशियल ऑयल का इस्तेमाल किया गया है। 200 ml की मात्रा दो सौ पचास रुपए में मिल जाएगी। तो ये थे दो बॉडी वॉश। इसके बाद आइए अब बात करते हैं तीन बेस्ट सोप ब्रांड्स के बारे में। नंबर थ्री पर मैंने रखा है दो बंदर टर्मरिक बेसिल सोप को। इस सोप को बनाने के लिए कोकोनट, पाम और राइस ब्रान ऑयल का इस्तेमाल किया गया है। साथ ही इसमें मिलाया गया है हल्दी, तुलसी इसेंशियल ऑयल और कपूर। और और नंबर टू पर मैंने रखा है मिस्ट एंड ड्यू के नीम तुलसी सोप को। दो सौ रुपए में 100 ग्राम की मात्रा आपको मिलती है। इस सोप को बनाने के लिए coconut oil, neem seed oil, palm oil के अलावा तुलसी इसेंशियल ऑयल, नीम, तुलसी, कस्तूरी मंजल पाउडर का इस्तेमाल किया गया है और यह एक एंटीबैक्टीरियल सोप है और इन सोप्स को खरीदने के लिए आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और आइए अब बात करते हैं नंबर वन ब्रांड के बारे में, जो है activated charcoal soap by Vidyanjali. नब्बे रुपए में आपको नब्बे ग्राम की मात्रा मिलती है। इस सोप को बनाने के लिए coconut oil, castor oil, palm oil, lavender oil, tea tree essential oil और एक्टिवेटेड चारकोल का इस्तेमाल किया गया है। विद्यांजलि के कई सारे सोप ब्रांड्स आते हैं और इनकी शुरुआत चालीस रुपए से होती है। इनके सभी सोप प्रोडक्ट्स बहुत अच्छे हैं, आप इन्हें बेफिक्र होकर इस्तेमाल कर सकते हैं। और आइए अब बात करते हैं कैटेगरी टू के बारे में। Pregnancy, breast feeding, endocrine disorder और सेंसिटिव स्किन वाले लोगों के इस्तेमाल के लिए है। नंबर फाइव पर मैंने रखा है वेडी अनसेंटेड लिक्विड सोप को। चार सौ उनतालीस रुपए में 200 सौ एम एल मात्रा आपको मिलती है। इस सोप को बनाने के लिए coconut oil, olive oil, hemp seed oil, castor oil और विटामिन ई का इस्तेमाल किया गया है। और आइए अब बात करते हैं नंबर फोर के ब्रांड के बारे में। नंबर फोर पर मैंने रखा है green weave natural liquid soap को। यह अनसेंटेड सोप तीन सौ पचास रुपए में 280 एमएल की मात्रा में आपको मिल जाएगा। इस सोप को बनाने के लिए olive oil, vegetable glycerine, coconut oil, palm oil, castor oil, sodium chloride, citric acid और विटामिन ई का इस्तेमाल किया गया है। और आइए अब बात करते हैं नंबर थ्री के ब्रांड के बारे में, जो है Arthi soap handmade tender touch moisturising unscented bathing soap. दो सौ पच्चीस रुपए में 100 ग्राम मात्रा आपको मिल जाती है। इस सोप को बनाने के लिए एलोवेरा, हरिद्रा, नींबू बीज तेल, cocoa butter, rice bran oil, sunflower oil, cold press castor oil और कोकोनट ऑयल के अलावा ससमे ऑयल का इस्तेमाल किया गया है। और प्रेगनेंसी में इस्तेमाल होने वाले सोप की श्रृंखला में दूसरे नंबर पर मैंने रखा है mist and dew natural unscented soap. दो सौ रुपए में 100 ग्राम की मात्रा आपको मिलती है। इसको बनाने के लिए olive oil, coconut oil, castor oil, rice bran oil, palm oil, sesame, sunflower oil और मिल्क का इस्तेमाल किया गया है। और अंत में नंबर वन ब्रांड है mother and child care soap by Vidyanjali. इस सोप को बनाने के लिए rose water, coconut oil, palm oil और कैस्टर ऑयल का इस्तेमाल किया गया है। और प्रेगनेंसी में इस्तेमाल होने वाले सोप्स को आप बच्चों पर भी बेफिक्र होकर इस्तेमाल कर सकते हैं, पर ध्यान रखिएगा कि वीक में दो बार से ज्यादा आपको बच्चों को साबुन नहीं लगाना है। एक कहावत आपने सुनी होगी कि निंदक नीरे राखिए, आँगन कुटी छवाए, बिन पानी साबुन बिना निर्मल करे सुभाए। सन तेरह सौ पंचानवे में जन्मे कबीर ने अपने दोहे में साबुन की चर्चा की है, अर्थात हमारे पूर्वज साबुन का इस्तेमाल करते थे, उस तरह से नहीं जिस तरह से हम लोग आज कर रहे हैं। तो साबुन का उपयोग थोड़ा कम कीजिए और ज्यादा स्वस्थ रहिए, क्योंकि आप मैंगो कुमार, केसर देवगन, बिमल इलायची खान और कूल बच्चन के चक्कर में पड़ेंगे तो मेरे जैसे चिकित्सकों से अस्पताल में मुलाकात होगी। तो पंडित जी हो या मुल्ला जी, दिमाग की बत्ती जलाइए और अपने धर्म के साथ जानवरों की भी जान बचाइए। तो मेरा यह प्रयास आपको कैसा लगा कमेंट करके बताइएगा, और अगर यह वीडियो आपके शेयर के काबिल हो तो अपने दोस्तों और रिश्तेदारों को शेयर करके जानवरों के कातिल होने से उन्हें भी बचाइएगा। तो आज का यह वीडियो यहीं पर होता है समाप्त। And you guys have been absolutely fantastic. Bye bye, मिलते हैं अगले वीडियो में।